खबर ShiddharthNagar से है। पिछले दिनों सदर थाना क्षेत्र के कोड़रा ग्राम के इस्लामनगर में गौकशी की शिकायत पर दबिश देने गई सदर थाना क्षेत्र की पुलिस पर एक महिला को गोली मारने का आरोप लगाया था। बाद में अपर पुलिस अधीक्षक सुरेश चंद्र रावत ने मामले का खुलासा करते हुए कहा था कि गोली जितेंद्र ने मारी थी, जिसकी वजह से महिला की मौत हो गई। आज उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पीड़ित परिवार से मिलने पहुंचे, जहां उन्होंने उत्तर प्रदेश सरकार को कानून व्यवस्था के मुद्दे पर जमकर घेरते हुए कहा कि वो इस मुद्दे को विधानसभा में उठाएंगे। इस दौरान उनके साथ इटवा से सपा विधायक माता प्रसाद पाण्डेय और डुमरियागंज के विधायक सैय्यदा खातून भी मौजूद रहे।
गोली कहाँ पे मारी पुलिस ने? अच्छा, इसी गांव में।
बस बस एक मिनट, अरे आ नहीं रहा फ्रेम में।
बहुत ही दुखद घटना हुई है और इस घटना की जितनी निंदा की जाए वो कम है। जिस पुलिस पर हमें भरोसा इस बात का है कि पुलिस हमें सुरक्षा देगी और समय आने पर अगर कोई परेशानी होगी तो हम न्याय के लिए मांग करेंगे, लेकिन अगर वही पुलिस जान लेने लगे, और यूपी की पुलिस जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है पता नहीं क्या हो गया है। अभी कुछ दिन पहले मैं ललितपुर गया, वहां के दरोगा पर आरोप इस बात का था कि उसने एक बेटी के साथ बलात्कार किया, थाने में बलात्कार हो गया इस सरकार में। अभी चंदौली में मैं गया और चंदौली में इस बात को लेकर के घर पे छापा मारा कि जो जिला बदर है वो भी झूठे मुकदमे थे उस पर। जब परिवार में कुछ नहीं मिला, घर परिवार के लोगों को पीटा और एक बेटी को इतना पीटा कि उसकी जान चली गई। बाद में पुलिस ने उसको टांगने की कोशिश की कि उसको फांसी दिखा दी जाए। और आज मैं इस परिवार से मिलने आया हूं। एक बेटा जो बाहर काम करता था, अपने घर पहुंचा था, परिवार में शादी थी, पुलिस न जाने कहां से जानकारी पाकर के दबिश पे आई और जब उसको ले जाने लगे तो मां ने रोका, मां को गोली लग गई और मां को मार दिया, जान चली गई उसकी। ये यूपी पुलिस और खासकर भारतीय जनता पार्टी को जवाब देना चाहिए, आखिरकार क्या हो रहा है। और एक घटना नहीं है, अगर यहाँ की पुलिस का कामकाज देखें हम तो देश में सबसे ज्यादा कस्टोडियल डेथ अगर कहीं हो रही है तो वो उत्तर प्रदेश में हो रही है। सबसे ज्यादा फेक इनकाउंटर्स अगर कहीं हो रहे हैं तो उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं।
सबसे ज़्यादा नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन से नोटिस अगर किसी सरकार को मिलने तो यूपी की सरकार को मिलने। महिला आयोग ने अगर सबसे ज़्यादा किसी को नोटिस दिए तो उत्तर प्रदेश की सरकार को दिए गए हैं। इससे पहले भी मुझे याद है पुलिस दबिश मारने गई थी एक परिवार में, और दबिश के दौरान वो व्यक्ति जिसको पकड़ना था वो नहीं मिला, उस परिवार की महिला मिल गई। पुलिस के दरोगा ने उस महिला के साथ संबंध बनाए, आज वो पुलिस का दरोगा जेल में है। जौनपुर में कई ऐसी घटनाएं हुई जहां पर पुलिस ने
Bureau report, news hub Bharat.